एक बेबी सीटर जो पैसों के लिए बच्चों के फादर के साथ सोती है उसके लिए डीमांड बढ़ने लग गया तो अपना नेटवर्क बढ़ाती है इसी विजनेस में कॉम्प्लिकेशन होना स्टार्ट हो जाता है अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक कर देजएगा बीना किसी देरी के एक्स्प्लिकेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन गारेक्टर जिसका नामे शर्ली या अपने कुछ क्लायंट के साथ इंटिमेट होने के लिए एक रिमोट सी जगा पर आई हुई थी उसके साथ उसकी फ्रेंड्स भी है वो गहती है मेरे लाइफ में कुछ भी बुरा नहीं हुआ मेरे अब्यूजिंग भैरेंस नहीं थे मुझे सही से ट्रीट किया गया था इसका मतलब है यह सब करने का रिजन कुछ अब्यूज नहीं है अब यह सब वो क्यों करने लगके इसका पीछे का रिजन हम फ्लैश बैग में पता चलेगा फ्लैश बैग स्राट होता है वर शेरली हमें उसके क्लास में दिखती है शेरली की दो फ्रेंड्स है एक का नाम है मलीसा दुसरी का नाम है ब्रैंडा एक्च्वल में ब्रैंडा का ब्रदर है शेरली को लाइक करता है इनके अब थोड़े दिनों में सैट आने वाली है इसका मतलब है वे कॉलेज एडमिशन के लिए बहुत ही इंपोर्टन एक्जाम इनकी टीजरी ने कहते हैं इस पर तुम्हारा फ्यूचर डिपेंड करता है इसे सिरियस लो इसके बाद शाम में शर्ली को लेने के लिए माइकल आने वाला था एक्च्वल में माइकल को एक बेटा है माइकल और उसकी वाइव कई डिनर के लिए बाहर जाने वाले थे तुने बेबी सीटर की ज़रूरत है एक्स्टा पैसे कमाने के लिए शरली बेबिसीटर का काम करती है दो-तिन गंडे के लिए वो उनके बेटे पर ध्यान रखेगी माइकल आने वाला था तो शरली बहुत ही अच्छे से रेडी होती है माइकल ने आने पर उसे हाय कहा तो शरली मदर के सामने ही शर्मा गी माइकल को उसके फ्रेंड ने ओफर दिया याग कर तू मेरे साथ काम कर सकते हो उसका फ्रेंड बहुत ही एमबिशियस है बहुत सारे पैसे उसे देने वाला था माइकल की वाइफ जिसका नाम है गिल इसे फ्रेंड अच्छा नहीं लगता गर पर शरली इनके बेटे के साथ थी तो उसके शर्ट पर केचप पड़ जाता है इसे वाश करने के लिए उबेस्मेंड में के यहाप पर उसने देखा कि माइकल को एक होबी है वो छोटे छोटे घर वेगरा इस तरह की चीज़े बनाता रहता है उसने यहापर रेलवे ट्रा कर रहे हो यह सब को सही है उसे जो सिक्रिटी हा मिलती है यह सबसे जादा इंपॉर्डंट है चलते चलते हैं यह रेल के ट्रैक्स पर आये माइकल कहता है क्या तुम्हें ट्रैक्स याद है यही पर यह फर्स टाइम मिले थे वो गेल के साथ जाकर इसे विजिट करना चाता गेल अपने बेटे के लिए वरीड थी तो उसे जल्दी घर जाना था क्लेरली इन हजबन वाइफ में बहुत ज्यादा कंट्रास्ट है शरली घर पर एक एक चीज़ साफ करने लग गई थी उसे कोई भी चीज गलत अच्छी नहीं लगती वो सारी चीज़े साफ कर रही थी शरली को भी नहीं आती है शरली अपने आपको एक्स्प्रेंट करने के लिए कहती है यह मुझे चीज़े एक पर्टिकुलर मैनर में अच्छी लगती है जैसे कि इस डायनर का टेबल यहां का सॉल्ड वगेरा सब कुछ ठीक तरीके से रखा होना चाहिए माइकल इसे और ही बता देता है वो कहता है एक एबेंड़न सा रेलवे ट्रैक था वही पर हम फर्स टाइम मिले थे रात में मैं और मेरा फ्रेंड यह दोनों वहाँ पार्टी करने के लिए गए हुए थे तब यह पूरी तरीके से नशे में गेल वहाँ पर आई वही पर यह दोनों पार्टो फनी हो उसने उसे पूचा क्या तुम्हे कुछ कूल देखना है इसके बाद उसे रेलवे ट्रैक्स पर लेकर आता है यह दोनों मिलकर ओल्ड रेलवेस देखते हैं और माइकल ने शेरली को किस कर लिया गाड़ी में जब यह आये तो हैं रियलाइस करते हैं यह सब में हैंग आउट करने के लिए यही पर वो माइकल को फिर से देखती है माइकल अपने बच्चों के साथ यहां आया हुआ था गेल ने शेरली को देखा उसके पास आकर बात करते हैं कहती है मुझे फिर से तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी बेबिसीटिंग के लिए एक डे इन्होंने फिक्स किया इस डे पर डारेक्टली माइकल और शेरली यह दोनों इंटिमेट हो गएं इंटिमेट होने के बार कार में स्प्रीं का एयर आ रहा था इन्हें बहुत अच्छा लगा जाते जाते माइकल शेरली को 200 डे देता है कहता है क्या यह ठीक है शेरली उसे ब उसकी फ्रेंड उसे बुछती है क्या बेबी सिटिंग करना इतना इंपोर्टेंट है तुम्हें कितने पैसे मिले थे उसने कहा कि 200 डॉलर्स उसकी फ्रेंड कहती है इतने सारे पैसे तुमने ऐसा किया क्या शेरली उसे माइकल के साथ इंटिमेट होना बता देती है उसकी फ चिन में ये फिरसे बैब लिए गई और माईकल के साथ इंटिमेट हो रही थी है, माईकल कहता है कि मैने तुम्हें लास्ट राम पे किया, ये तुम्हें शायद गलतल लगा होगा उसे movement कहता है, इस ने गाहँ तुमने कुछ भी बोला नहीं, शेरली गहती है, वेसे भी जेनर प्लिज किसी को भी इस बारे में बताना मत अब फ्रेंड को यह सब बात पता चल गए तो उसे भी शेरली की तरह एक बेबी सीटर की जरुवत थी शेरली ने इस पर सौचा अपनी फ्रेंड मली सा को भीज दिया शेरली की फ्रेंड और माइकल का फ्रेंड यह दोनों फिर लगी इसके बाद यह सब करना इनका स्टार्ट हो गया था इनके कस्टमर और वी बढ़ने लगे एक दिन इन्हें तीन लोगों की जरुवत थी शेरली और मलीसा यह दो ही थे तो उन्हें और एक बेबी सेटर की जरुवत पड़ेगी यह आइडिया मलीसा ने उसे दिया मली के बाहर ब्रैंडा का ब्रदर जो शेरली को लाइक करता है उसके पास आया उसे किस करता है और कहता है थर्ण में किस बहुत अच्छी लगती है और फिर इसके बाद वो चला गया शेरली जब घर पर आई तो माइकल उसकी खिड़की में वेट कर रहा था यह दोनों इंटिम कुछ भी नहीं बेड के नीचे माइकल को शरली के पैसे मिल गए उसे पता चल गया कि वो और भी बिजनेस करती है उसे इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं था शरली की फ्रेंड ब्रैंडा यह फर्स टाइम बेबी सिटिंग की ले गई उसे शरली ने बताया नहीं था कि उसे इंटिमेट होना पड़ेगा जैसे वो बेबी सिट कर रही थी उसके फादर ब्रैंडा को चंगल में लेकर आते हैं किस करने के लिए उसके पास आये ब्रैंडा के तीक तुम यह क्या कर रहे हो वो बहुत ही डर गया उसे लग ही रहा था यह कुछ न कुछ तो गड़वड होगी वो उसे कहता है तुम बहुत ब्यूटिफुल हो घर जाकर अपना एक फोटो लेना हमेशा इसी तरह के से परफेक्ट रहना अगर तुम चाहो तो हम दोनों सिर्फ बात कर सकते कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं ब्रैंडा को भी वो पसन आया इसके ब मुझे लगा ही था कुछ ना कुछ तो गलत चल रहा है कितना टाइम हो गया शेरली कहती कि एक मन प्रैंडा उसे बुछती है कि यह मैं एक्स टाइम कब कर सकती हूं इस काम के लिए अब वो रेडी थी यह तीनों मेलकर काम करने लगे शेरली के पास डिमांड बढ़ने लग रहा था उसका बॉस कहता है लास्ट अकाउंट पर तुमने अच्छा सा काम ने किया उसे बुछता है क्या कुछ चल रहा है माइकल को उसके मिंस्टेक के बारे में कुछ भी आइड़ा नहीं था यहाँ पर डिसकेशन हुआ कि शरली की अब गंपनी है वो सारे बेबी सिटर क्यों रही हो मुझे लगा था यह सिर्फ हमारे बीच में है शरली उस पर गुसा हो के क्योंकि उसे की वज़े से उसने सब कुछ स्टार्ट किया है यह बात कर रहे थे तब शरली के फादर वहाँ से गुजरते है माइकल फिर चला गया ब्रांडा आज कल जो भी पैसे कमा र शरली ब्रांडा से उसका कट मांग रही थी तब यह कहती है कल मेरी सिस्टर गई थी शरली ने नादिन से बात की नादिन कहती है सब कुछ काम मैंने किया तो तुम्हें कट क्यों शरली ने कहा कि इसी दरीके से बिजनेस चलता है नादिन देना नहीं चाती थी पर फिर भी से पैसे देने पड़ते हैं इसके बाद थोड़े दिनों में एक एक करकर शरली के क्लाइंट कम होने लग गए उसने फिगर आउट किया कि नादिन ने और कुछ इसकी फ्रेंड्स हो लेकर ये बिजनेस करना स्टार्ट कर दिया है इसके बारे में वो ब्रैंडा से बात करती है कहती हैं उसके सब चीज़े चेक करो तुम्हें कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा ब्रैंडा ने उसे कहा कि मैंने सब कुछ चेक किया मुझे कुछ भी नहीं मिला ब्रैंडा सही से जुट भोल नहीं पाती वो भी अपनी सिस्टर को सपोर्ट कर रही थी शरली बहुत ज़्या हो जाती है वो खुच जाकर इन दोनों का लॉकर चेक करना चाहती थी रात में स्कूल में आ जाते हैं उन्होंने माइकल को भी बुला लिया था उन्होंने स्कूल का लॉकर तोड़ दिया और सब कुछ चीज़े चेक किये पर इन्हें कुछ मिला नहीं इन्होंने अगर एक ह उसके लिए बहुत ही वरीड थी, कहती है तुम्हें मुझे कॉल भी नहीं किया, इतने टाइम तक कहा थे, माइकल कहता है मेरे एक मीटिंग थी, वो से बुशती है क्या तुम्हारा अफेर चल रहा है, माइकल कहता है कि आफकोस नॉट, केलने का नेक्स टाइम मुझे कॉल करन शेरली की सारी तोड़ फोड करने के बाद, नादिन और उसकी फ्रेंड्स ढर गई थी, शेरली उनसे गहती है, अगर मेरे बैक के पेचे, फिर से कुछ भी चीज़ की, तो बहुत बुरा होगा शेरली को धमकी देता हुआ देखकर मलिसा गहती है, तो यह वैकेशन पर जाना चाहिए, एक्चुल में अपने सब क्लाइंट्स के साथ वो एक वैकेशन प्लान कर रही थी, शेरली भी इसके लिए मान जाती है, अब इस वैकेशन पर माइकल और उसके सब फ्रेंड्स आया, यह सब मिलकर पार्टी करते है, शेरली और उसके फ्रेंड्स के साथ ही इंटिमेट हो रही थी, माइकल के फ्रेंड्स ने उससे कुछ ड्रग्स दिया, वो गहता है इन सब लड़कियों में से, ब्रैंडा सबसे ज़्यादा स्पेशल है, वो यह सब करती क्यों है, उसे इसके बारे में पता ही नहीं, यहाँ पर शेरली किसी और के साथ इंटिमेट हो रही थी, और माइकल उसके पास आया, तो उसके पास आजाती है, सारे मिलकर ड्रग्स लेते हैं, इस ड्रग्स की वज़े से, ब्रैंडा को बहुत ही अजीव लग रहा था, उसकी तवियत खराब हो इसी हालत में एक आदमी उसके साथ इंटिमेट हो रहा था, यह उसका बहुत ही बैड एक्स्पिरियंस रहा, इसके बाद यह सब काम वो नहीं करना चाहते हैं, शेरली ने जब उससे बात किये, तो रोने लग गई, उसे अब यह सब डिस्गस्टिंग लग रहा था, शेरली इस बात को जादा सीरेशली लेती नहीं, रात में मलीसा फिर से उसे मिलने के लिए आए, वह गहती है कि मेरा कॉलिज में एडमीशन हो चुका है, अगर हम जो भी सब करते हैं, किसी को भी इसके बार में पता चला, तो उसे एडमीशन नहीं मिलेगा, रात में मलीसा ने ब्र स्कूल में शेरली को इग्नोर करता है, शेरली मलीसा से फुष्टी है, तुमने ऐसा किया क्यों, मलीसा कहती है, मुझे जो ठीक लगा, वो मैंने कर डाला है, आज कर माइकल का अपने काम पर जादो कॉंसें नहीं था, उसे एक इंपोर्टन अकाउंट से निकाल दिया जाता इससे उसी सैलरी भी कम हो जाती है, यह बाद जब उसने गेल सी की, तो इस पर बहुत गुसा हो गई थी, माइकल कहता है कि सब कुछ तो ठीक है, हमारे बाद सब कुछ है, तुम्हें और क्या चाहिए, वो गुसे में यहां से चली के, आज माइकल के बेटे ने टीजर को गा इडिया है, अच्छा हुआ कि उसका जॉब चला गया, अब वो अपने फ्रेंड के पास जाकर उसके साथ बिजनेस करेगा, आज रातो खुछ था, तो शेरली के साथ फिर से ट्रेंड ट्रैक पर आता है, उस रात उनकी ट्रीप पर जो भी हुआ, इसके लिए सौरी कहता है, माइकल शेरली को बहुत ही लाइक करता है, कहता है, हम दोनों को यहाँ से चले जाना चाहिए, शेरली कहती कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत बोलो, हम दोनों बहुत ही घटिया लोग है, हम दोनों के लिए कोई भी हैपी एंडिंग नहीं, माइकल चाहता था कि दोनों हमेशा एक जाते हैं रात में शरली ने ब्राइंडा को sorry कहने के लिए call किया उसका प्रदर ये call उठाता है वो कहता है ये ब्राइंडा जड़ा busy है तो इसके बाद शरली नादीन से बात करना चाहती थी, वो कहता है नादिन बेभी सीट कर रही है, शरली इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आओगे, वो नादिन को रंघे हाथ पकरना चाहती थी, तो उसने मली साह को कौल किया, इस वक्ट मली साह अपने क्लायन के साथ है, तो उसी के गाड़ी में शरली को पिक अप करकर ये ब्रैंडा की जगा पर आ जाते हैं उसे गाड़ी से निकाल कर बहुत मारते हैं एक ब्रीज से उसे उल्टा लटका रहे थे उसे धमकी दे रहे थे ये फिर से कभी होना नहीं जाई है नादीन को धमकाते वक्त वो नीचे गिरने वाली थी पर इनके क्लायन ने उसे बचा लिया नदीन आज राज जिस आदमी के साथ इंटिमेट हो रही थी वो गाड़ी से बाहर निकला ये एक्चुल में शर्ली के फादर थे शर्ली को ये देखकर बहुत जादा शौक लगता है वो बहुत रोई उसने आज तक जो भी किया इन सब चीजों का उसे पश्तावा आया वहती है इन सब बातों के लिए मुझे कोई भी फर्गियों नहीं कर सकता जो भी गलतिया उसने की इन गलतियों के साथ ही उसे अपनी जिन्दगी गुजारने पड़ेगी उसके लाइफ के स्टोरी की एक अजीव सी गलती समझ कर वो अपनी लाइफ में फि माइकल भी अपनी फैमिली के साथ अब खुश था यही बरे मुवी एंड हो जाती है जब तक शरली किसी और के रिलेशन्शिप के साथ खेल रही थी तब तक तो सब कुछ ठीक था पर जब उसने अपने फादर को देखा तो किसी को वो कितना हट कर सकती है यह उसने हम फिर से मिलेंगे और एक नेमू के साथ तब तक लिए थैंक्यू आप अपने आपका ख्याल रखिया है